उत्तर परदेश के हरदोई जीले के पाली थाना अंतरगत ससुराली जन्द द्वारा पतिनी की विदाई ना करने पर युवक ने फासी लगा कर खुद खुशी करी परिजनों को सुचना मिलने पर परिवार में कोहराम मच गया पुलिस ने शवक को कबजे में लेकर पोस्ट माचम के लिए भेज दिया है पुलिस जांच परतार में जुटी हुई है जानकारी के नुसार पाली थाना शेतर के रमपूरा खमरिया गाव निवासी मनोहर ने अपनी लड़की राधा की शादी दो वर्ष पहले फरुखावाद जनपत के फरीद पूर शम्शाबाद गाव निवासी राम नरेश के पुत्र संतोष के साथ संतोष अपनी पतनी राधा की विदाई करवाने गाव आया था ससुराली जनद्वारा विदाई में ना नुकुर करने पर संतोष से नोक जोख हुई थी अपने घर पर जाने की कहकर संतोष गुरुवार को चला गया शुकरवार सुभे शोच को जा रहे ग्रामिनों को गाउं के पूर्व सड़क किनारे चादनी के पेड़ पर फंदे से लटकता यूवक का शव दिखा ग्रामिनों ने परिजनों वो पूलिस को इसकी सूचना दी यूवक के ससुराल वालों के अनुसार विदाई ना होने के कारण यूवक ने फासी लगा कर जान दे दी वहीं सूचना पर पहुंची पूलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है और जाज परताल शुरू करती है हर दोई से समाधा आता शाही दली की रिपोर्ट आता शुरू के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घंडेवाल आता शाही दोई सब्सक्राइब करें झाल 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 झाल